एवरेज इंपॉर्टेंट है, देखो हर बार एग्जाम के अंदर एक क्वेश्चन तो आता ही आता है, इस बार भी आया था 2022 के अंदर भी एवरेज पे कोई क्वेश्चन आया था, और इजी क्वेश्चन आता है एवरेज पे, एवरेज इजी क्वेश्चन आता है एग्जाम के अंदर। तो अभी स्टार्ट कर रहे हैं, थोड़ा सा कंसेप्ट है बेटा, थोड़ा सा ध्यान से समझ लेंगे, कंसेप्ट क्लियर हो जाना है। ओके, तो अभी देखिए सबसे पहले अगर हम बात करते हैं एवरेज, तो एवरेज के अंदर बेसिकली है क्या? अगर मान लीजिए मेरे पास में आ, आप ये कह सकते हो कि अगर मैं कहती हूँ कि फॉर एग्जांपल आज क्लास के अंदर टेन स्टूडेंट्स हैं, मैं कह रही हूँ आज क्लास के अंदर टेन स्टूडेंट्स हैं, ठीक है, कल क्लास के अंदर ट्वेल्व स्टूडेंट्स थे, ठीक है, नेक्स्ट डे क्लास के अंदर फोर्टीन स्टूडेंट्स थे। तो ये बताओ कि इस तरह से मैं कहूँ कि ऑन एवरेज तीन दिन के अंदर कितने स्टूडेंट्स ने क्लास अटेंड करी है, इन that case क्या कहेंगे हम, क्योंकि सभी डेज पे डिफरेंट डिफरेंट है, different different and we want to find out the average. Average means what कि हम आ, एक तरह से ये कह सकते हैं कि हम हर एक दिन को कैलकुलेट ना करके हम उन सभी का एक पॉइंट निकाल ले कि अगर मान लो मैं कहूँ कि भाई ट्वेल्व ऑन एवरेज स्टूडेंट्स आ रहे हैं, ठीक है, क्योंकि अगर हम वैसे देखें तो मतलब अपने पास में कितना बन रहा है, थर्टी सिक्स बन रहा है, थर्टी सिक्स बन रहा है कि थर्टी सिक्स स्टूडेंट्स ने थ्री डेज के अंदर क्लास अटेंड करी है, तो ऑन एवरेज कितनी अटेंड करी भाई थ्री डेज की बात हो रही है तो हम डिवाइडेड बाई थ्री कर देते हैं, तो क्या आ जाता है वो, यस this is twelve. Okay, तो हम क्या कह देते हैं कि भाई ट्वेल्व ऑन एवरेज स्टूडेंट्स ने क्लास अटेंड करी है। तो बिल्कुल सिंपल सा पॉइंट है, सिंपल सा पॉइंट है। तो इस तरह से जो एवरेज है बेटा उसके लिए जो फॉर्मूला बनता है, फॉर्मूला एवरेज के लिए क्या बन जाता है इस तरह से, क्या कह रहा है कि sum of observation divided by number of observation, sum of observation divided by number of observation. तो अभी मैं क्या कह रही हूँ आप लोगों को, एवरेज है क्या basically, an average in an arithmetic mean, arithmetic mean of given data is the sum of given observation divided by number of observation. तो कैसे फाइंड आउट करोगे आप? यस कार्तिक, गुड, हाँ जी। तो क्या कह रहा है कि एवरेज हम कैसे फाइंड आउट करेंगे, सम ऑफ ऑब्जर्वेशन, जितनी भी ऑब्जर्वेशन आपके पास गिवन है उन सबको टोटल कर लोगे, प्लस कर लेंगे, एंड then divided by की टोटल नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशंस कितनी है। जैसे अभी मैंने एक छोटा सा एग्जांपल लिया आप लोगों के सामने कि हाँ जी फर्स्ट डे टेन स्टूडेंट्स हैं, सेकंड डे ट्वेल्व स्टूडेंट्स हैं, और नेक्स्ट डे मान लीजिए हमारे पास में फोर्टीन स्टूडेंट्स हैं, and we want to find out the average of these three days, then in that case क्या कर रहे हैं, हाँ जी क्या कर रहे हैं, सभी को ऐड किया हमने, सभी को ऐड किया और उसके बाद में उसको थ्री से डिवाइड कर दिया। तो यहाँ पे क्या हुआ, सम ऑफ ऑब्जर्वेशन मीन्स जितनी भी ऑब्जर्वेशंस हैं उनको क्या करना है, जोड़ देना है, ऐड कर देना है, and after that you will divide it by number of observation. Simple सा है, कोई मुश्किल। और इस पे आपका ये मान के चलो कि ये छोटे से कंसेप्ट के ऊपर आपका टू पॉइंट फाइव नंबर पक्का है, Okay, तो अभी इसके ऊपर जो क्वेश्चंस आ जाते हैं बेटा वो डिपेंड करता है कि आपके पास में या तो स्टेटमेंट पे बेस्ड क्वेश्चन आ जाए एग्जाम के अंदर, या फिर इट इज पॉसिबिलिटी कि नंबर्स पे बेस्ड क्वेश्चन आ जाए कि भाई थोड़ा सा कंफ्यूजन के लिए नंबर्स डाल देते हैं। तो बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होना। अभी देखो मैंने आप लोगों को नंबर सिस्टम के अंदर कुछ फॉर्मूलाज कराए थे नंबर्स पे बेस्ड, है ना, तो वही एक बार अब दोबारा से अब करेंगे। अगर अपने पास में आ जाता है average of first n natural number, n natural number का क्या फाइंड आउट करना है आपको, एवरेज करना है। And I told you what is the sum of first n average, first n natural number क्या था आपके पास में, अगर हम बात करते हैं बेटा सम की, तो क्या था आपके पास, n into n plus one divided by two, यही होता था। कुछ अलग से नए फॉर्मूलाज लर्न नहीं करने आपने, these are the same formulas which we have already done. Okay, the sum of the n natural number is n into n plus 1 divided by 2, and here I want to find out the average. So for average we have to divide it by n. Okay, so you will divide it by n, and when you will divide it by n, then this n is cancelled out by this. Okay, and we get a new formula for average. Average के लिए क्या करेंगे, this is n plus 1 divided by 2. That means what कि जितने भी फॉर्मूलाज आपके सम थे उसके अंदर सभी का n हम कैंसिल आउट कर देंगे तो क्या आ जाएगा आपके पास में, एवरेज आ जाएगा। ओके, तो अभी यहाँ पे एक बार जल्दी से रिवाइज कर लेते हैं क्या है average of first n natural number, this is n plus one divided by two. Okay, average of first n even number, sum of first n even number was what, n into n plus 1. So n will again cancel out, so will we will have n plus 1. तो एवरेज कैसे निकालेंगे, n plus 1. Okay, average of first n odd numbers, sum of n odd numbers was n square, and average will be one, n will be cancel out by the n and there will be n only. Okay, सिर्फ आपका क्या आ जाएगा, n. नेक्स्ट है average of consecutive numbers. Consecutive numbers अगर आपके पास में है then how to find out the average. Average कैसे निकालेंगे, average will be first number plus last number divided by 2. अब देखिए मैंने आप लोगों को एपी करवाई थी, एपी अर्थमेटिक प्रोग्रेशन करा था हमने। In that case what was the sum of AP? Sum sum was n divided by 2 into first number plus last number. This was the formula. And now I want to find out average. So in case of average what I will do? Divided by n. So the formula will become first number plus last number divided by 2.
Okay, this same formula will be used for any AP. कोई भी आपके पास में एपी गिवन है and you want to find out the average of that numbers, in that case क्या करोगे, first number plus last number divided by 2। Okay, then average of 1 to n odd numbers. अब देखिए ओड नंबर्स अगर हम कर रहे हैं तो उस केस के अंदर क्या है आपके पास में, n last odd number plus 1 divided by 2। अब देखिए अभी मैंने आप लोगों को एक फॉर्मूला दिया था क्या average of n odd numbers, तो क्या था आपके पास n। अब आप कहोगे कि मैडम कंफ्यूजन हो रही है कि यहाँ पे n कह रहे हो और यहाँ पे हम क्या कह रहे हैं बेटा, last odd number plus 1 divided by 2। Now there is possibility कि अपने पास में अगर नंबर्स आ रहे हैं, मैं ये कहती हूँ कि मेरे पास में नंबर्स क्या हैं, numbers are 1 3 5 7 9 up to, for example I will say this is 85। Okay, अभी अगर मुझे पता है कि n की वैल्यू क्या है, अब यहाँ पे n तो गिवन नहीं है, n गिवन नहीं है, सो फर्स्ट ऑफ ऑल आप क्या करोगे, पहले n की वैल्यू फाइंड आउट करोगे। अगर आपके पास में आपको n की वैल्यू पता है, इन दैट केस आपका आंसर क्या आ जाएगा, n will be your average. Okay, but अगर आपको n की वैल्यू नहीं पता, इन दैट केस क्या करना है, कुछ नहीं करना, जस्ट लास्ट नंबर को उठाएंगे, क्या है आपके पास में 85, उसमें 1 ऐड कर देंगे and then divided by 2। Okay, so कितना आ गया ये आपके पास में 86 डिवाइडेड बाई 2, दैट मीन्स कि 43। क्या आ जाएगा, दिस विल बी 43। बिल्कुल सिंपल है बेटा। तो वही अगर आपको n की वैल्यू पता है, in that case you will apply this one. अगर आपको n की वैल्यू नहीं पता, इन दैट केस क्या करोगे, यस क्या करेंगे हम, last odd number plus 1 divided by 2। And the second formula is average of 1 plus 1 to n even numbers. If these are even numbers like 2, 4, 6, 8, okay, in that case क्या करेंगे हम, last even number plus 2 divided by 2. Even के केस में क्या करना है, you will add 2, you will add 2 and then divided by 2. Okay, उसके बाद है आपके पास average of square of first n natural number. Square क्या फॉर्मूला था सम का, it was n into n plus 1 into 2n plus 1 divided by 6. This was sum.